हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैंच अनम धनास्टिला से इस बच्च वाँच के वह है रियल इंग्लीश टेक्स्ट बुक है क्लास फोर्थ का और इसका जो चाप्टर नुम्बर एट जो के पोयम है ड्रीम्स यह पोयम के ऊपर के आज जो कोशन आंसर से वह आज हम यहाँ पर सॉल करेंगे तो आई स्टार्ट करते हैं इसमें जो फर्स कोशन है वह ही चूज द गरेक्ट आंसर और यहाँ पर हमें क्या करना है कि थी आप्शन दे जाएंगे उसमें इससे सही आंसर को हमें यहाँ पर टिक करना है ठीक है तो इसमें फर्स है वह टिस बियॉंड द तो हमारा सही आंसर है इन द यार ठीक है इसका नेक्स्ट यहाँ पर है रिड़ द पोएम क्यार्फुली मैच दो वर्स इन कॉलम ए विट एड्जेक्ट इन कॉलम बी विदाउट रेफरिंग बैक तू द पोएम और हमें यहाँ पर करना है यह और बी कॉलम दिये गए है हमे पर घ्र एछे वे च्रम्य कारिय्ट कशीया plaintति है पैं से डार ग्रीम यहाँ पर देखें ऑनकौ तो यह अन्सक्राइब की वजटेशा अम्लमेस का है राप यावं नयुह क्यां क्शें भेखिग करिकायों यह लाश्ण यह लाश्र आपर έχश स्का आंसरा है गोल्डन इस सारे से जोडिया लगाएंगे, या फिर आप जोइंट भी कर सकते हैं, या फिर इसका शैर इस सारे से लिए सकते हैं, ठीक है, इसके फार नेक्स्ट नमबर का जो question है, वो answer this question. इसमें three questions है, वो हम यह आपर solve करने हैं, तो यह जो questions है, वो यह आपर the mountain line the grey stone and the growth of dark green pine are between the poet and the fairy land next your question what are compared to rubies और इसका एंसर है second का what are compared to rubies the fruits in the fairy land are compared to rubies इसके बार नेक्स थर्ड कोश्चन है दिखे इस पोएम और थर्ड स्टान्जा what other things would the poet have talk about use your imagination and write as many things as possible और इस का एंसर है दिखे he will imagine about night with twinkle starts in the sky like a diamond ठीके तो इस तर से इस पोएम के उपर के जो कोश्चन आंसर से वो हमने यह आपर solve किये हैं I hope आप लोगों को जरूर समझ में आएंगे यह वीडियो अगर आप लोगों को helpful लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना शेयर करना और अगर आप चैनल पर नए है तेसे सिस्क्राइब करना और आप हाँ बेल आइकान जरूर प्रेस करना ताकि मेरे जो नए ने वीडियो आते है उसकी नोटिविशन सबसे पहले आपको मिल जाएगे ठीक है वीडियो देखने के लिए धन्यवाद